देखिए एक प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है जरा ध्यान से देखें समझे। तो क्वेश्चन में बोला है odd in favour of an event. Odd in favours का मतलब होता है favourable upon unfavourable cases. Odd in favour दूसरा भी दिया, ठीक है। तो odd in favour of an event A two is to one. तो अगर मैं आपसे बोलूं कि प्रोबेबिलिटी ऑफ हैपनिंग ए बोलो तो आप बोलते हैं टू बाय थ्री। और दिया odd in favour of A union B, तो ए यूनियन बी का भी ऑड यूनियन दिया है कितना, थ्री इज टू वन। इसका मतलब है P A union B equal to three is to four. ये पी ए दिया है two is to three. Consistence with this information the bound P B कितना होगा ये पूछा है। अब देखिए एक बात समझिए, पी ए दिया है two by three, P A union B दिया है थ्री बाय फोर। अब दो कंडीशंस हो सकती है। सबसे पहले तो याद रखिए कि अगर आपको पी ए यूनियन बी पता है तो पी ए यूनियन बी में P A plus P B minus P A intersection B होता है। अब दो का, या तो ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट होगा, उस केस में ये जीरो होगा, और अगर नॉन म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हुआ तो ये नॉन जीरो होगा, राइट। अब समझना आप, चाहे पी ए की बात करें चाहे पी बी की, ये जो है ये greater than equal to P A intersection B के होगा, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, राइट। पी ए इंटरसेक्शन पीबी के होगा, एक बात। अच्छा, यूनियन के टर्म में देखें तो अब आप समझना इन दोनों में सबसे छोटा क्या है। अगर आपसे देखा जाए तो थ्री बाय फोर, पी ए है टू बाय थ्री। अब अगर मैं आपसे बोलूं कि पी ए यूनियन बी को रख दीजिए आप यहां पर थ्री बाय फोर, पी ए दिया हुआ था, पी ए दिया था two by three plus P B minus P A intersection B, इसको इससे माइनस कर दीजिए तो कितना हो जाएगा three by four minus two by three equal to P B minus P A intersection B. तो ये हो जाएगा नाइन माइनस एट यानी one by twelve equal to P B minus P A intersection B. अब सोचो कि अगर ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट होता तो ये जीरो हो जाता, जीरो के केस में वन बाय ट्वेल्व मिल सकता था, यानी वन बाय ट्वेल्व तो आएगा। एक बात हो गई। दूसरी बात कि आपको ए यूनियन बी पता है थ्री बाय फोर है। अब मान लीजिए कि थोड़ी देर के लिए जीरो होता तो A union B three by four है, तो पी बी थ्री बाय फोर से तो बड़ा नहीं हो सकता था, तो आंसर क्या हो गया वन बाय ट्वेल्व से थ्री बाय फोर। यानी पीबी के अकेले के बारे में बात कर रहे हैं। अगर ए और बी के केसेस को कॉमन भी मान लें तो पीबी बड़े से बड़ा जो हो सकता है वो थ्री, थ्री बाय फोर हो सकता है, और आ, छोटे से छोटा जो होगा वो वन बाय ट्वेल्व होगा, राइट। नोट कर लीजिए।